हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने मोटरोला जी एटी टू एंडूइट मैल फोन में आप जो है लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन सैटिंग को सैटिंग काम करती है आज के सब्सक्राइब डिसियो के सैटिंग करनाikt करते हैं सबसे पहले घृति कि सीलेक्ट करना आपको lock screen display के इस page में, lock screen का यह option मिल जाता है, ठीक है, इसे select करना है, अब यहाँ पर lock screen का छोटा ता page open होता है, इसमें आपको तीसरा option select करना है, third वाला, ठीक है, don't show notification at all, इसके सामने सरगाल है, इसमें आपको select करना है, तो यहाँ पर आपकी जो lock screen notification सेटिंग जो है, यह lock screen पर होगी, यह हमारा lock screen है, mobile का, ठीक है, यह देखे, lock लगा हुआ है, ठीक है, तो अगर कोई भी notification आपके mobile phone पर receive होता है, तो आपको जो है, इस lock screen पर यहाँ पर notification दिखाई नहीं देगा, ठीक है, जिस किसी का application का notification आया होगा, आपके mobile phone में, उसका notification उसके app में चला जाए लेकिन यहाँ पर आपको lock screen पर दिखाई नहीं देगा, ठीक है, तो यह lock screen notification सेटिंग जो है, disable करने के बाद इस तरीके से काम करती है, ठीक है, अब मैं आपको यह बता देता हूँ, कि आप इस setting को जो है, shortcut तरीके से अपने mobile phone में कैसे ठूंड सकते है, ठीक है, तो इसके लि पर आपका यह page आजाएगा direct, ठीक है, आपका mobile phone आपको इस page में directly पहुचा देता है,